नमस्कार साथियों, welcome to CLASSAGAIN सबकी कक्षा, CLASSAGAIN सबकी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। साथियों, इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं भारतीय कार्गो शिप को इजरायली जहाज समझकर yemen के आतंकियों ने Hijack कर लिया है। तो ये वेरियस न्यूज़ आउटलेट के द्वारा ये खबर आ रही है कि India bound ship hijacked by Houthis was heading from Turkey to India. Houthi rebels hijack India bound ship in Red Sea, crew taken hostages. तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं इस टॉपिक के ऊपर और समझते हैं कि कौन है ये आतंकी संगठन और इससे भारत को क्या खतरा हो सकता है। इन्होंने जो शिप को Hijack किया है, इस शिप को Hijack क्यों किया है, इस बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कशंस करते हैं। तो India bound ship hijacked by Yemen's Houthi rebels in Red Sea, ऐसा रिपोर्ट हमारे सामने आ रहा है। Ships carrying Israeli flag will be targeted, warns Houthi spokesperson on hijack of Galaxy Leader ship en route to India. तो हौती के जो स्पोक पर्सन हैं उन्होंने कहा है कि कोई भी शिप अगर कैरी करेगा इजरायली फ्लैग को, दे विल बी टारगेटेड। तो जो ये गैलेक्सी लीडरशिप है, ये जब भारत आ रहा था तो इस शिप को उन्होंने Hijack कर लिया। तो हौती के मिलिट्री पर्सन्स का ये कहना है कि इन्होंने Israel के शिप को Hijack किया है, लेकिन Israel की तरफ से ये खबर आई है कि ये शिप उनका नहीं है बल्कि एक ब्रिटिश कंपनी का है और ये British company according to maritime security company Ambrey ये लिस्टेड हैं एज रे कार कैरियर्स। और अगर रे कार कैरियर्स जो कि पेरेंट कंपनी है, ये लिंक्ड है एक इजरायली बिजनेसमैन अब्राहम रमी उंगर से, जो कि एक इजरायली बिजनेसमैन है। और जो जापानीज़ गवर्नमेंट है उन्होंने भी स्ट्रांगली कंडेम किया है इस सीजर को, दी स्ट्रांगली कंडेम किया है the seizure of Galaxy Leader. और ये जो ये शिप गैलेक्सी लीडर है इसको ऑपरेट किया जा रहा है इस जापानीज़ फर्म निप्पॉन यूशन के द्वारा, जिसको कि एन वाई के लाइन भी कहते हैं। Israel ने यह भी क्लैरिफाई किया है कि जो ये व्हीकल है इसमें ट्रांसपोर्ट किया जा रहा था गुड्स को फ्रॉम टर्की टू India, और इसमें जो क्रू मेंबर्स थे वो crew members Ukraine, Bulgaria, Philippines, Mexico से बिलोंग करते थे। इसमें कोई भी व्यक्ति Israel का नहीं था। इस तरह का कंफर्मेशन दिया गया है Israel गवर्नमेंट के द्वारा। तो Israel गवर्नमेंट ने ये कहा है कि जो ये ईरान बैक्ड हौती रेबल्स हैं इन yemen, इन्होंने Hijack किया है इस कार्गो शिप को इन द रेड सी, और इस वजह से it has endangered a key global shipping route. जो ये ग्लोबल शिपिंग रूट है इसको इन्होंने और भी इंडेंजर्ड कर दिया है। तो प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू के ऑफिस ने कंडेम किया है इस सीजर को और उन्होंने बताया है कि ये वेसल जो है ऑन किया जाता था एक ब्रिटिश कंपनी के द्वारा और इसको ऑपरेट किया जा रहा है एक जापानीज फर्म के द्वारा। उन्होंने ये भी कंफर्म किया है कि इसमें कोई भी इजरायली मौजूद नहीं थे, 25 क्रू मेंबर्स मौजूद थे और ये क्रू मेंबर्स बिलोंग कर रहे थे यूक्रेन, बुल्गारिया, फिलीपींस और मैक्सिको से। Israel's army said the vessel was on its way from Turkey to India at the time of attack. जब अटैक हुआ तो ये वेसल टर्की से India की तरफ जा रहा था गुड्स को लेकर के, और जो ये इंसिडेंट हुआ है it has marked the first big escalation in the threat posed by Houthis against global maritime shipping since the last conflict began. तो इस तरह का कहना है Israel के गवर्नमेंट के द्वारा। And hours earlier, Houthi rebels in Yemen said they would target ships carrying the Israel flag as well as those operated by or belonging to Israeli companies. तो Houthis ने कहा है, Houthis के जो rebels हैं उन्होंने कहा है कि वो लोग टारगेट करेगा उन सभी शिप्स को जो कैरी करेगा Israel के फ्लैग को and as well as those operated by और बिलोंगिंग टू Israel कंपनीज, चाहे वो चाहे वो शिप्स Israel की कोई कंपनी को बिलोंग करता हो या उनके द्वारा ऑपरेट किया जा रहा हो, तो ऐसे सारे शिप्स को वो टारगेट करेगा। हौती स्पोक पर्सन उन्होंने पोस्ट किया है कि called on the other countries to withdraw citizens working on Israeli vessels. तो एक्स के ऊपर जो कि ट्विटर है उसके ऊपर हौती स्पोक पर्सन्स ने ट्वीट करके ये बताया है कि अगर कोई दूसरे कंट्री का जो सिटीजन्स हैं वो इजरायली वेसल्स के ऊपर काम कर रहा है तो वो अपने सिटीजन्स को वापस बुला ले। The rebel group is based in Yemen. ये जो रेबल ग्रुप है हौती रेबल ग्रुप, ये बेसिकली yemen से बिलोंग करता है, allowing it to stage attacks on commercial vessels in the Red Sea. जनवरी जनवरी 2022 Houthis hijacked a UAE flagged cargo ship carrying supplies for a Saudi Arabian hospital. जनवरी 2022 की बात है, उस समय Houthis ने Hijack किया था यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के एक कार्गो शिप को जो कि कैरी कर रहा था supplies for the Saudi Arabian hospital. And Houthis are believed to be getting training, technical expertise.
and increasingly sophisticated weapons including drones, ballistics and cruise missiles from Iran. तो ऐसा माना जा रहा है कि जो ये Houthis हैं इन्हें ट्रेनिंग दिया जा रहा है, टेक्निकल एक्सपर्टीज दिया जा रहा है और जो वेपन्स हैं वो भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं ईरान के द्वारा। नेतन्याहू के ऑफिस ने ये ब्लेम किया है कि जो ये संडे को जो अटैक हुआ है on the blamed Sunday's attack on the government in Tehran. तो जो ये तेहरान गवर्नमेंट है उनके ऊपर इस ब्लेम को लगाया है ये Israel की गवर्नमेंट ने, which it said is endangering global shipping lanes. Iran has not commented on the incident. इस इंसिडेंट के ऊपर ईरान का अभी तक कोई भी स्टेटमेंट नहीं आया है। तो इस तरह से हम लोग इधर देख सकते हैं ये टर्की है, इधर टर्की से ही जो गुड्स हैं वो आ रहा था through the Suez canal. Suez canal से टर्की से ये गुड्स को भेजा जा रहा था। और जब इधर ये रेड सी है, इस रेड सी में जब ये पास किया और ये yemen के पास जब पहुंचा तो इधर ही ये ऑपरेट करता है हौती रेबल ग्रुप्स। तो हौती रेबल ग्रुप्स ने इधर ही yemen के पास उन्होंने इस कार्गो शिप को Hijack किया है। और तो अब सवाल ये उठता है कि ये कौन है, ये who are Yemen based Houthis and why have they hijacked India bound ship in Red Sea. तो ये Houthis कौन है, उन्होंने क्यों Hijack किया है और फर्दर अगर हम लोग क्वेश्चंस को देखें तो ये भारत के लिए कितना खतरा हो सकता है। तो in the middle of the war against terror group Hamas, Israel has alleged that Yemen's militant group Houthi is behind hijacking a cargo ship headed to India through the southern Red Sea and terming the incident an Iranian act of terrorism. तो इस तरह का कहना है Israel का। उन्होंने एलीज किया है कि जो ये yemen का मिलिटेंट ग्रुप है Houthis, उन्होंने Hijack किया है इस कार्गो शिप को और ये ईरान के द्वारा करवाया गया है as the Iranian act of terrorism.
तो साथियों, अब सवाल ये उठता है कि ये yemen का हौती मिलिटेंट कौन है? The Houthis are an ally of Tehran and have been launching long range missiles and drone salvos at Israel. ये Houthis जो हैं ईरान का एक एली हैं और ये कॉन्स्टेंटली लॉन्ग रेंज मिसाइल और ड्रोन सेल्वोज Israel के ऊपर लॉन्च कर रहा है। In solidarity with Palestinian Hamas terrorist fighting in the Gaza Strip. और ये जो है हमास की तरफ से Gaza स्ट्रिप में युद्ध कर रहा है।
The Houthi movement commenced in the late 1990s, जो ये हौती मूवमेंट है 1990 के दशक में ये शुरू हुआ था, जब rebel family rose up in support of Zaidi sect of Shia Islam which had once ruled Yemen, but over time lost their wealth and became impoverished and marginalized. The Houthi clashed with the Yemen government multiple times. तो जो ये Yemen की गवर्नमेंट है उससे इनके क्लैशेस मल्टीपल टाइम्स भी हुए हैं, leading to a long series of wars and a brief clash on the border with Saudi Arabia. Since Israel launched their attack against Hamas, the rebel group has been showing solidarity with Palestine, launching multiple strikes against Israel. तो जब से Israel और Hamas के बीच ये युद्ध छिड़ा है तब से हम लोग भारत के ऊपर खतरे की बात करें तो विशेषज्ञों का ऐसा कहना है कि Israel-Hamas युद्ध और अब इस जापानी जहाज़ का जो Hijack किया है भारत के लिए एक खतरे की घंटी भी हो सकती है। तो भारत पश्चिम एशिया पर ऊर्जा के लिए बुरी तरह से निर्भर है, मतलब कि जो India है वो मिडिल ईस्ट के साथ जो है, चूँकि ऑयल्स का, क्रूड ऑयल्स का व्यापार, क्रूड ऑयल्स के लिए हमें उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट होना पड़ता है। तो भारत की अर्थव्यवस्था को अगर विकसित बनाना है तो उसे खाड़ी देशों से बिना किसी रुकावट के तेल और गैस की आपूर्ति को बरकरार रखना होगा। और साल 2018 में भारत, जापान और दक्षिण कोरिया समेत एशियाई देशों का 76% कच्चा तेल होर्मुज़ की खाड़ी से होकर ही आया करता था, जो ईरान और ओमान के बीच स्थित है। तो यूक्रेन युद्ध शुरू होने के बाद दक्षिण कोरिया और जापान ने खाड़ी देशों पर अपनी तेल निर्भरता को काफ़ी बढ़ा दिया है। तो इसके पीछे वजह अमेरिका का रूसी तेल के आयात पर पाबंदी है और खाड़ी देशों में अस्थिर हालात और हूती विद्रोही गुटों के बढ़ते खतरे को देखते हुए विशेषज्ञ भारत, जापान और दक्षिण दक्षिण कोरिया को मिलकर एक समुद्री निगरानी फोर्स बनाने की सलाह भी दे रहा है। और यही नहीं, भारत का व्यापार भी खाड़ी देशों से हाल के दिनों में कई गुना बढ़ गया है और अगर इसी तरह से हिंसा का दौर जारी रहा तो पूरे पश्चिम एशिया में तनाव भड़क सकता है और इसका असर भारत पर भी होगा। और अगर हम लोग भारतीय नौसेना की बात करें तो भारत की जो नौसेना है वो पश्चिमी एशिया में चल रहे संघर्ष के दौरान किसी भी इमरजेंसी एवैक्यूएशन की।
हालत में लोगों की मदद करने को तैयार हैं। और नौसेना की यूनिट ओमान, अदन की खाड़ी और लाल सागर में तैनात कर दी गई है। और यह जानकारी एडमिरल आर हरि कुमार ने बेंगलोर में चल रहे एक सिनर्जी कॉन्क्लेव के दौरान दी है। और न्यूज़ एजेंसी पीटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा है कि भारत पहले से ही गाज़ा के लोगों को राहत सामग्री और सहायता भेज रहा है। जहाज़ों और सबमरीन की संख्या 170 करने की तैयारी भी चल रही है। कॉन्क्लेव के दौरान एडमिरल हरि कुमार ने बताया कि भारतीय नौसेना अपने बेड़े का आकार बढ़ाने की तैयारी में है। उन्होंने कहा, जहां तक भारत के राष्ट्रीय समुद्री क्षेत्र का सवाल है, नौसेना के रूप में हमारा काम राष्ट्रीय हितों की रक्षा, संरक्षण, प्रचार और आगे बढ़ना है। अभी हमारे पास पर्याप्त संसाधन है, हमारा बजट भी बहुत मजबूत है। तो नौसेना के पास फिलहाल 130 जहाज़ और 220 एयरक्राफ्ट हैं। इन्हें 2035 तक 165 से 170 करने का लक्ष्य रखा रखा गया है। इसके लिए सभी आकार के 67 जहाज़ और पनडुब्बियों को बनाने का काम जारी है। 45 जहाज़ों और पनडुब्बियों के लिए स्वीकृति दे दी गई है। तो नौसेना भी जो है इस खतरे से निपटने के लिए तैयार है। तो साथियों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।